गिरीधर कवीराये इनका जम लगभग, अब ये बोल रहे हैं लगभग, अभी पता निया, लगभग 1713 में हुआ था, इनकी कुंडलिया अधिकांश था, अवधी भाषा में लिखी हुई थी, कौन सी भाषा में बच्चों, अवधी की भाषा के अंदर, इससे अनुमान लगाया जाता है कि अव लोगप्रिया, हैं लोगों की प्रिया, नीती विशयक बातों के उन्होंने सरल और सीधी भाषा में वणन किया है, इनकी कुंडलियों में नीती की परमपरागत, बाते था, अनुभाव पर आधारित, नई बातों का भी क्या हुआ, बच्चों समावेश हुआ है, तो देख यहां पर आपको दे रखिये तीन कुंडलिया दे रखिये क्या दे रखिये बच्चों तीन पहली है बिना विचारे जो करे सो पाचे पच्चताए काम बिगाडे अपना जग में हो धसाए जग में हो धसाए चित में चैन न पावे खान पान सम्मान रागरंग मन ही न भावे कह गिरधर कविराय दुख कचुक तरत न टारे खटकत है जीह माही कियो जो बिना विचारे अब ये क्या कह रहे हैं बिना विचारे विचार के बिना पच्छताय मतलब पच्छताना पाच्छे मतलब पीछे से हसाय मतलब हसना चैन मतलब कई भी अच्छा ना लगना ठीके अब हम पढ़ते हैं इसको एक बार पुना पढ़ते हैं फिर इसका अर्च समझते हैं बिना विचारे जो करे सो पाचे पच्चताए, काम बिगाडे अपना जग में होथ हसाए, जग में होथ हसाए चित में चैन न पावे, चित मतलब हरदय में, खान पान सम्मान रागरंग मनही न भावे, कह गिर्दर कवीराय, दुखह कचु टरत न टारे, खटकत है जिह माही क जो बिना विचारे, तो देखो अब यहां हम उसकी व्याख्या करते हैं, गिर्दर कवी जी कहते हैं कि बिना सोच विचार के जो कोई भी व्यक्ति काम करता है, पहली लाइन दिन बिना विचारे जो करे सो पाचे पच्चता है, तो हमें बिना विचारे कोई कारिय करना नही चाहिए क्यों वहबाद में पश्टाता है अगर आप बिना विचारे कोई कारिय करते हैं तो आपको पीछे से क्या करना पड़ता है पश्टाना पड़ता है इसलिए कोई भी कारिय को करने से पहले सोच विचार करना चाहिए ऐसा करने से एक तो उसका काम बिगड़ जाता है दूसरा संसार में उसकी हसी होती, मतलब लोग उस पर हसते, देखो यदि आप कोई कारिय बीना विचारे करोगे, तो लोग आप पर हसेंगे, क्यों? क्योंकि आपका काम बिगड़ जाएगा, इसलिए बच्चों कहा जाता है कि यदि आप कोई कारिय करते तो उसके पहले आप को सोचना है कि उस काम का क्या लाब है, क्या हानी है, वो काम सही है, या नहीं, अर्थात सब लोग उसका मजाग उड़ाते हैं, संसार में हसी होने के साथ ही साथ, उसके स्वयम के मन में शांती नहीं रहती, क्यों? अब उसका काम बिगड़ गया, तो उसके मन में शांती रह तो लोग आप पर हसते तो आपको भी बुरा लगता है आपके मन को भी शान्ती नहीं रहती न क्यों ये मेरा काम खराब हो गया लोग मेरे पर हस रहे वो परेशान हो जाता है खाना पीना सम्मान राग रंग आदी कोई भी बात उसे अच्छी नहीं लगती ये लाइन थी ना जग में होथ हसाए, चित में चेन न पावे, खान पान सम्मान राग रंग मन ही न भावे। यदि आप बिना विचारे कोई कारिय करते हो, तो पीछे से आपको पश्ताना पड़ेगा, आपका सुक शांती सब कुछ चले जाएगा। अर्थात भगाने पर भी भागता नहीं, आप उसको कितना भी करो, लेकिन जो चीज हो चुकी है, वो वापस से नहीं हो भागती। और सदा ही यह बात मन में खटकती रहता और यह सदा ही आपके मन के अंदर रहती है, कि बिना सोच विचार के करने से मुझे यह मुसीबत जेलनी पड़ी। और यह बात आपको, मतलब मन ही मन आपको पश्तावा होता है, कि यदि मैंने सोच समझ के वो कारिय किया होता, तो मुझे इस तरह की मुसीबत नहीं जेलनी पड़ती है, लेकिन इस तरह के कारिय से आपको क्या होती है, हमेशा मुसीबत जेलनी पड़ती है, तो बच्चों इस कुंडली से हमें क्या शिक्षा मिली हमें यही शिक्षा मिली कि हम चाहे जीवन में कोई भी कारिय करें अच्छा हो बुरा हो कैसा भी कारिय करें सोच विचार कर करें ताकि हमें भी आगे जाके पश्तावा ना हो और लोग हम पर हसे नहीं दूसरी कुंडली है आपकी दौलत पाय न कीजिये सपने हूं में अभिमान चंचल जल दिन चार्यू की ठाव न रहत निदान ठाव न रहत निदान जीयत जग में यश लीजे मिठे बचन सुनाए बिनाई सभी कीजे कह गिरधर कवीराय अरे यह सब घट तौलत पाहू निशी दिन चारी सरहत सबाई के दौलत अब सपने हूं मतलब सपना चंचल मतलब चले जाने वाला चंचल रहनाच साब का मन चंचल होता है वैसे पाहून का मतलब होता है आपका महमान तो देखे अब यहाँ पर व्याख्या में कह रहे हैं इस चंद के माद्यम से कवी हमें यह अनुभव बताना चाहते अब वो उनका खुद का अनुभव भी हमारे साथ हमें बताना चाहते कि वैक्ति को धन पाकर सपने में भी अभिमान नहीं करना चाहे देखो कितनी अच्छी बात बोली कि अधी आपके पास पैसा आता है तो आपको उस पैसों का गमण नहीं करना चाहिए सपने में भी आप उन पैसों का गमण ना करें क्योंकि यह माया आनी जानी है पैसों की माया आज मेरे पास खल तुम्हारे पास पैसे आते है जाते है तो हमें इस पर घमण नहीं करना चाहिए और बड़ी ही चंचल है एक जगह ज़्यादा दे तक स्तीर नहीं रहती अब धन आपके पास ज़्यादा समय तक रहता है नहीं रहता है यह चंचल है एक जगह से दूसरे जो प्याव पर रखा जाता है आपने देखा है ना जगे जगे प्याव होते हैं जा मटके रखे जाते हैं पानी पीने के लिए उसे हम प्याव कहते हैं तो अब क्या होता है अब वो प्याव है लोग आते हैं पानी पीते हैं और चले जाते हैं उसी तरह धन भी हमारे पास आत इसका यही सही उपयोग है उसका उपयोग वही होगा आप उसको अपने धन को अभिमान करने से अच्छी जगा उपयोग कीजिए तो आप क्या कर सकते हो अहराम से उस धन का उपयोग कर सकते होगे और साथ में आपकी किर्दी बढ़ेगी आया समझ में फिर है कह गीरिधर कव अरे यह सब घट दोलत पाहू निशेद इनचारी रहत सभई के दौलत अब उसके बादे देखिए सबसे विनम्र भाव रखे और मीठा बोले सबसे अच्छा भाव रखना चाए विनम्र भाव रखना चाहिए और सब के साथ मीठा बोलना चाहिए कवी गिरीदर कवी राय कह रहे कि यह दौलत में सबको उपर नीचे कर रखा यह दौलत है न यही सबको बिगाड़ रहे हैं यह बोल रहे हम करीब है कोई बोलता है हम अमीर है तो यही उच नीच के भाव को और इसी के वज़से हमारे में घमंड आ गया और हमारी वानी खराब हुई सबको तोल रखा और इसने सब भी को तोल रखा है यह माया उस अथिती महमान की तरह है जो चार दिन तक रहता है अब देखो बच्चो आपके घर पे कोई महमान आता है अथिती आते वो कितने दिन तक रहते हैं दो-चार दिन के लिए रहते हैं तो पैसा भी उसी अथिती के समाने वो आपके पास जादा दिन तक नहीं रहता पर आखिर अपने घर जाता है वो जिसका है उसके पास जाता है बारी-बारी से इसी प्रकार की यह माया उसके लिए चार दिन की महमान है और यह जो माया है पैसो की वो आपके पास कितने दिन की महमान है चार दिन की महमान के बराबर है तो अभिमान की इस बात का तो हमें बच्चों अभिमान नहीं करना चाहिए तो इस वाले जो चंद है या कुंडली उससे हमें क्या शिक्षा मिली हमें यही शिक्षा मिली चाहे हमारे पास धन हो हम उसको अच्छे काम में उसका उप्योग करे कभी उसी के उपर अभिमान नही करना चाहिए क्योंकि यह चंचल है आज मेरे पास कल तुम्हारे पास फिर किसी और के पास इससे हमें हमारे संबंदोंको बिगाड़ना नहीं चाहिए जिस तरह चार दिन महमान आकर अपने घर जाते है उसी तरह धन भी क्या करते है थोड़े समय हमारे पास फिर किसी और के पास तो हमें हमारे धन पर अभिमान नहीं करना चाहिए अप कहिए नहीं साइं ठीके अब देखो यहाँ पर हम इसका अनुवात देखते हैं कवि गिर्धर कहते हैं कि अपने मन की भूल किसी को बतानी नहीं चाहिए यदि आप से कोई भूल हुए तो उसे मन में ही रखना चाहिए यदि आपने कोई भूल की है तो उसको क्या करना चाहिए बच्चो मन में ही रखना चाहिए किसी को बतानी नहीं चाहिए इससे कोई दूर्जन आप पर हसेगा नहीं जो दूर्जन मतलब क्या होते है बच्चो जो बुरे वेक्ती होते है दूर्जन मतलब जो बुरे वेक्ती होते है वो आप पर हसेगे नहीं इसलिए आपको क्या करना है यहां पर अपनी गलती को अपने तक सीमित रखना है गिर्दर कहते है इसी में समस्दारी है चतुराई का मतलब क्या होता है समस्दारी क्योंकि मनुष्य की कर्तुष सब कह देती है कुछ मत बोली, आपको कुछ नहीं कहना है तो ताथ पर यह यह है कि आप अपनी गल्थी सबको मत बताए वरना जो बुरे लोग है वो आप पर क्या करेंगे हसेंगे और आपको क्या करना है बच्चो दूर्जन वैक्ती से हमेशा दूर रहना चाहिए क्यों क्योंकि आपकी गलती पर वो हमेशा हसेंगे ही आया समझ में तो इस वाले छंद से हमें क्या शिक्षा मिली हमें यही शिक्षा मिली कि हमसे जो कोई गलती होती है तो वो हमको सबको नहीं बतानी चाहिए और हमको खुद से उसको क्या करना चाहिए सुधारना चाहिए आया समझ में यहाँ पर आपके शब्दार्थ दे रखे हैं यहाँ प्रश्ण उत्तर अभ्यास आपको कॉपी में लिखना जैसे बिना विचारे काम क्यों नहीं करना चाहिए तो लोग हसेंगे अगर करेंगे पश्टारदाप करना पड़ेगा वेक्ती हसी का पातर कैसे बनता है जब बिना विचारे हम कोई कार्य करते है दौलत पाकर अभीमान क्यों नहीं करना चाहिए तो दौलत पाकर अभीमान इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि वो तो क्या है ये माया है ये ना चंचल है कभी किसी के पास कभी किसी के पास गिर्दय कविराय ने धन की तुल्ला में यश को श्रेष्ट क्यों बताया है क्यों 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 कि यश हमेशा जीवन भर साथ में रहता है दौलत को किसके समान चंचल कहा गया है तो दौलत को यहाँ पर जल के समान किसके समान जल के समान चंचल कहा है अपने मन की बात क्यों छुपानी चाहिए क्यों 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 कि बुरे लोग उस पर हमारी हसे उड़ाते सोच कर उत्त दीजे अब आपको यहां पर खुद सोचना उत्त देना है क्य धन जीवन में आवशक है क्यों हाँ धन जीवन में आवशक है हमारी जरुरतों को पूरा करने के लिए धन के अपेक्षा मान सम्मान बड़ा है आप इस सुक्ती से सेमत है क्यों तो हाँ हाम उसकती से सेहमत है क्यों क्योंकि सम्मान होगा मान होगा सम्मान होगा तो धन अपने आप हमारे पास आता है कुछ करने से पहले सो बार सोचिए इस मान्यता का कारण समझाए तो बच्चो कुछ भी करने से पहले सो बार सोचने के लिए इसलिए कहा गया है क्यों कि यदि हम नहीं सोचते तो बात में हमें क्या करना पड़ता है पश्ताना पड़ता है है ना इसलिए बिना विचारे कोई कारिय नहीं करना चाहिए अब यहाँ पर देखो निमनली के शब्दों के लिए काविय में प्रयुक शब्द ढूंड कर लिखने जैसे संसार तो संसार को काविय में जग का है मेहमान तो पाहुन, हटना टारे, काम कारज, पानी जल, बुरे लोग दुरजन, जगह ठाओ, चतुर चतुरन ये सारे काविय में बताएं गए शब्दे निमनली कित काविय पंक्तियों में रिक स्तानों की पूर्ती कविता के आधार पर कईज़ Heidi तो आपको कविता के आधार पर कविता को देख लुआ है आया समझ में अब याँ किसी भी भाषा में विराम चीन अती आवशक है विराम चीन का मतलब अलग अलोगोते पूर्ण विराम प्रश्ण वाचक चीन ये सब तो वहाँ विराम चीन हमें लगाने जिससे हम क्या कहते है एक खड़ी लकड़ी पूर्ण विराम अर्ध विराम मत प्रश्न यजानना आवशक है पोण विराम तो ये आपको क्या करना है बच्चो अभ्यास अपनी कौपी के अंदर करने है आया समझ में और साथ ही साथ इसके भावार्त जो मैंने आपको बता है वो भी लिखने है धन्यवाद बच्चो